अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे वेजिटेबल दम बिरयानी की रेसिपी और ये बनाना सीखेंगे हम बावर्ची से। पचास लोगों के लिए बनाएंगे ये तरकारी की बिरयानी। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो तरकारियों में लेंगे हम बीन्स की फली दो किलो। तो फली को हम इस तरह से काट कर रख लेंगे। फली को काट लेने के बाद में अब हम लेंगे गाजर। गाजर लेंगे दो किलो। तो गाजर को भी हम इस तरह से काट कर रख लेंगे। तो ये देखिए, ये जो बावर्ची है इस तरह से इन्होंने ये काट के रख लिया है। हरे बटाने यानी कि हरा मटर लेंगे हम डेढ़ किलो। तो हरे मटर को हम अच्छे से साफ़ धोकर एक छन्नी में इसमें का जो पानी है वो निथरने के लिए छोड़ देंगे। और ये है आलू, तो तीन किलो आलू लेंगे हम। आलूओं को पहले अच्छे से छील लेंगे और इसके बाद में इस तरह से ये जो बावर्ची है इस तरह से काट के रख लेंगे। प्याज लेंगे दो किलो और प्याज को भी हम इस तरह से काट कर रख लेंगे। बिल्कुल बारीक काट लेना है प्याज को, यानी कि पतली पतली इस तरह से। तरकारियों को और प्याज को काट लेने के बाद में अब हम सबसे पहले प्याज को फ्राई करके निकालेंगे। इसके लिए अब हम कोई भी खुले साइज़ का भगोना लेंगे और इसमें 2 लीटर cooking oil ऐड करना है। ऑयल को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसके बाद में हम प्याज ऐड करके इसको फ्राई कर लेंगे। बादामी कलर आने तक अच्छे से फ्राई करके निकाल लेना है प्याज को। तो ये देखिए, अब ये जो प्याज है अच्छे से फ्राई हो गई। अब हम इसको निकाल कर कोई भी खुले बर्तन में डाल कर रख लेंगे, यानी कि कोई भी खुले साइज़ की बड़ी थाली वगैरह में या फिर कोई प्लेट वगैरह में इसको अच्छे से फैला कर खुला खुला करके डाल देंगे तो प्याज जो है अच्छे से क्रिस्पी रहती। अगर हम लोग इस तरह से इसको बड़े बर्तन में, खुले बर्तन में डाल कर रख देंगे तो तो प्याज फ्राई कर लेने के बाद में अब हम यही cooking oil में बीन्स की फली और गाजर ऐड कर लेंगे। तो इसको पहले अच्छे से हम धो लेंगे बीन्स की फली और गाजर को काट लेने के बाद में, और कोई भी छन्नी वगैरह में इसको, इसका जो पानी है वो निथरने के लिए छोड़ लेंगे। और जब ये पानी अच्छे से निथर जाएगा हम गाजर और बीन्स की फली को तल कर निकाल लेंगे।
और इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता, यानी कि 10 से 15 मिनट में ही अच्छे से फ्राई हो जाते। इस तरह से हम इसको कोई भी बर्तन में डालते जाएंगे। जैसे ही ये फ्राई होते जाएंगे इसको हम कोई भी बर्तन में डालते जाएंगे इस तरह से। तो गाजर और बीन्स की फली को फ्राई कर लेने के बाद में अब हम इसमें हरा मटर ऐड कर लेंगे। इसको भी अच्छे से तल कर निकाल लेंगे। और हरे मटर को भी हम ज़्यादा नहीं, सिर्फ 8 से 10 मिनट के लिए ही तल कर निकाल लेंगे। हरे मटर को तल के निकालने के बाद में अब हम सेम cooking oil में आलू भी ऐड कर लेंगे। आलू को भी हम 15 मिनट के लिए ही तल कर निकाल लेंगे। तो ये देखिए अब ये आलू भी अच्छे से तले गए। अब हम इसको भी निकाल लेंगे। सभी तली हुई तरकारियों को एक साथ में रख लेंगे इस तरह से। तरकारियाँ तले जाने के बाद में अब हम अखनी बना के तैयार कर लेंगे। तरकारी की अखनी बना लेंगे। तो चलिए इसके लिए अब हम जिस बर्तन में ये दम देना है उसी में ये रेडी कर लेंगे मसाले को। तो पहले 1 लीटर cooking oil ऐड करेंगे और इसके बाद में अदरक लहसुन का पेस्ट है ये 750 ग्राम। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद में अब हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाले में लेंगे हम पहले, यानी कि पहले हम गरम मसाला अखनी के लिए बना लेंगे। गरम मसाले में लेंगे shahzeera 10 ग्राम, 4 से 5 लौंग और 10 ग्राम दालचीनी के टुकड़े ऐड करेंगे। और ये है पीसी हुई इलायची, तो इलायची पाउडर ऐड करना है 2 tablespoon. अब हम 5 कट्टे पुदीने के ऐड करेंगे और 5 कट्टे कोतमीर के। तो बारीक पहले काट लेंगे, अच्छे से साफ़ धोकर इसमें ये ऐड कर लेना है। और इसके बाद में 200 ग्राम पीसी हुई हरी मिर्ची लेंगे। अब हम ये अदरक लहसुन के पेस्ट में ऐड कर लेंगे। ये जो मसाला रेडी किया हुआ है वो इसमें ऐड कर लेना है। अच्छे से तलेंगे 2 मिनट के लिए। और इसके बाद में दही ऐड करेंगे 2.5 किलो। दही ऐड करने के बाद में अच्छे से मिला लेंगे ये। हल्दी पाउडर 2 tablespoon, लाल मिर्च पाउडर 50 ग्राम, मोटा नमक ऐड करेंगे दो से तीन टेबलस्पून। तो मोटा नमक या बारीक नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कीजिए। ये सभी मसाले ऐड करने के बाद में अब हम इसमें तली हुई तरकारियाँ ऐड करेंगे। तो जब भी पचास लोगों के लिए अगर आप लोगों को तरकारी की बिरयानी बनाना हो तो इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिए। काफ़ी टेस्टी और अच्छी बन के तैयार होती, ज़रूर ट्राई कीजिए। और इसमें अब हम तली हुई प्याज ऐड कर लेंगे। तो इस तरह से पहले हाथ से क्रश कर लेंगे प्याज को। तो जितनी भी प्याज हमने फ्राई की थी वो सारी की सारी इसी में ऐड कर लेंगे। तो ये जो बावर्ची है इन्हों दम पे नहीं ऐड करे, यानी कि प्याज जो है दम पे थोड़ी भी ऐड नहीं करे। तो आप लोग अगर डालना चाह रहे हैं तो थोड़ी सी प्याज दम पे डालने के लिए निकाल कर रख ले सकते। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, यानी कि एक लीटर इतना पानी ऐड करेंगे इसमें। तो पानी ऐड करने के बाद में इसको पका लेंगे हम सिर्फ पाँच मिनट के लिए। और ये है lemon salt एक tablespoon. तो अगर आप लोग चाहें तो इसमें छः से सात नींबू का रस निकाल कर ऐड कर ले सकते। तो नींबू के रस के बदले में ये दोनों चीज़ें ऐड कर सकते, Chinese salt एक tablespoon और lemon salt एक tablespoon. तो अगर ये स्किप करना चाह रहे हैं तो इसके बदले में आप लोग नींबू का रस ऐड कर लीजिए। अब हम इसमें पाँच छोटी मेथी छोटी मेथी की भाजी जो रहती वो ऐड करेंगे। उसको अच्छे से बारीक काट लेंगे, अच्छे से साफ़ धोकर इसमें ऐड कर लेंगे यखनी में। तो मेथी की भाजी ऐड करने के बाद में इसको पका लेना है सिर्फ दस मिनट के लिए। तो जैसे ही दस मिनट हो जाएंगे हम इसको चूल्हे के ऊपर से निकाल लेंगे। तो ये देखिए तरकारी की जो यखनी है वो बिल्कुल रेडी है। तो तरकारी की यखनी बना के तैयार कर लेने के बाद में अब हम चावल बना के तैयार कर लेंगे। तो ये है आठ किलो बासमती चावल। तो पहले हम चावलों को अच्छे से धोएंगे और इसके बाद में इसको भीगने के लिए रख देंगे लगभग एक से दो घंटों के लिए। तो चलिए अब हम बिरयानी के चावल बनाने के लिए सबसे पहले अधन को, यानी कि पानी जो रहता, पानी को गर्म कर लेंगे बिरयानी बनाने के लिए, बिरयानी के चावल बनाने के लिए। तो चावल पकाने के लिए पानी लेंगे हम पच्चीस लीटर। अधन के लिए अब हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम मोटा नमक 200 ग्राम, साबित गरम मसाला भी ऐड कर लेंगे इसी में। ये है shahzeera, दालचीनी के टुकड़े, पाँच से छः लौंग, इलायची ऐड करेंगे दस से पंद्रह। तो ये गर्म पानी में ऐड कर लेंगे अब ये जो गरम मसाला और नमक है। तो पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें ये भीगे हुए चावल ऐड कर लेंगे।
तो चावल ऐड करने के बाद में अब ये पका लेना है हमको, यानी कि इसमें जब तक ये उबाल ना आ जाए जब तक ये पका लेंगे। जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा, उबाल आने के बाद में सिर्फ दो मिनट के लिए पकाना है। और इसके बाद में हम ये चावलों को पानी से यानी कि ये जो अधन है इससे अच्छे से इस तरह से हम छान कर अखनी के ऊपर डाल देंगे। ये दम की बिरयानी है तो इसकी वजह से हम चावलों को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, यानी कि जब भी इसमें बॉईल आएगा, बॉईल आने के बाद में हम इसको सिर्फ दो मिनट के लिए पका लेना है। और इसके बाद में फौरी हम चावलों को अच्छे से छान कर इस तरह से अखनी के ऊपर डालते जाएंगे। तो चावल डालने के बाद में अब हम क्या करेंगे, इसमें से जो पीच का पानी है यानी कि चावलों को जिसमें पका लिए थे वो जो पानी है इसमें से 500 एम एल पानी लेंगे। इस तरह से हम लेकर चावलों को बराबर करेंगे और इसके ऊपर से ये पानी ऐड करेंगे। और ये है थोड़ा सा ठंडा पानी, तो ये पानी भी हम 500 एम एल ऐड करेंगे। पानी चौतरफ से अच्छे से फैला कर डालेंगे। तो बिरयानी को दम देने से पहले अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा फूड कलर भी ऐड करेंगे। आधी गिलास पानी लेंगे और इसमें थोड़ा सा lemon yellow food colour add करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से हम केसर येलो फूड कलर ऐड करेंगे। अब इसको कवर कर देंगे। कवर कर देने के बाद में तरकारी की बिरयानी को दम देंगे तीस मिनट के लिए। तो इसको दम देंगे हम इस तरह से, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। थोड़ा सा हम कोयले डालेंगे, गरम कोयले थाली के ऊपर और, और नीचे की तरफ भी, यानी कि भगोने का जो बॉटम है उसके भी नीचे गरम कोयलों से इसको हम इस तरह से दम देंगे। और जब तीस मिनट हो जाएंगे हम इसको अच्छे से चेक कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए अब ये जो बिरयानी है ये बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो लकड़ियों के चूल्हे पे बनाने का अगर आप लोगों को अंदाज़ा हो तो इस रेसिपी को लकड़ियों के चूल्हे पे ही बनाइए, अच्छी और टेस्टी बन के तैयार होती, ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए इस तरह से बिरयानी को चेक कर लेंगे। और इसके बाद में अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा घी ऐड करेंगे, यानी कि सौ ग्राम घी ऐड करेंगे। इस तरह से डाल देना है और फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये रेसिपी देखने के बाद में अगर आप लोगों को अच्छी लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।